तो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल the Sunrises Classes में। तो dear students, आज के क्लासेस में हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं divisibility रूल के बारे में। यदि हमें कोई संख्या दिया जाता है और चेक करने के लिए बोला जाता है कि बताइए क्या ये संख्या हमारा टू से डिविजिबल है, थ्री से डिविजिबल है या फोर से डिविजिबल है, तो इस चीज़ को हम लोग फाइंड आउट करने के लिए हम लोग को कुछ रूल को पढ़ना होता है कि divisibility रूल क्या होता है। तो चलिए हम लोग एक एक करके divisibility रूल को पढ़ते हैं कि आखिर divisibility रूल किस चीज़ का क्या होता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग जो पढ़ेंगे वो divisibility रूल पढ़ेंगे किसका, टू का। तो टू का divisibility रूल हमें क्या कहता है, तो कहता है कि if any number ends with the digit zero two four six eight, means यदि कोई संख्या जीरो दो चार छः आठ, मीन्स यदि कोई संख्या जीरो दो चार छः आठ के साथ एंड होता है, मीन्स आखिरी का डिजिट जो उसका होगा zero two four six eight होगा, तो वो संख्या हमारा डिवाइडेड होगा किससे, टू से। मीन्स टू का divisibility रूल में हमने क्या सीखा कि कोई भी नंबर जिसका आखिरी का जो अंक होगा वो जीरो हो, टू हो, फोर हो, सिक्स हो और एट हो, तो वो संख्या हमारा टू से डिवाइडेड होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। तो चलिए इसका कुछ एग्जाम्पल को हम लोग देखते हैं कि आखिर टू का divisibility रूल को कैसे हम लोग, मान लीजिए हमारे पास कोई संख्या है one five eight seven nine six और हमको पूछ दिया गया है कि इतनी बड़ी संख्या है, इसको क्या हम टू से डिवाइड करके चेक करेंगे? नहीं। तो इसी के लिए हम लोग divisibility रूल को पढ़ते हैं। तो सबसे पहले क्या करेंगे, इसके लास्ट डिजिट को देखेंगे, तो we have last digit as six, means हमारे पास लास्ट डिजिट के रूप में क्या है, सिक्स है। तो इस सिक्स से हम लोग पता कर सकते हैं कि हमारा जो ये डिजिट है, पूरा नंबर दिया गया है, वो टू से डिवाइडेड होगा, क्योंकि हमने ये रूल में पढ़ सके पढ़ रखा है कि जिसका भी आखिरी अंक दो चार छः आठ होगा वो हमारा किससे डिवाइड होगा, टू से डिवाइड होगा। तो हमको इसको डिवाइड करके चेक करने की आवश्यकता नहीं है। सेकंड जो एग्जांपल हम लेते हैं फाइव नाइन सिक्स जीरो, क्या ये हमारा संख्या जो दिया गया है वो टू से डिविजिबल है? तो ये भी संख्या हमारा टू से डिविजिबल होगा। क्यों? क्योंकि इसका भी आखिरी डिजिट हमारे पास कितना आता है, जीरो आता है। और divisibility रूल ऑफ टू कहता है कि जिसके आखिरी में zero two four six eight आता है वो संख्या भी हमारा किससे डिविजिबल होगा, टू से डिविजिबल होगा। नेक्स्ट जो हम लोग पढ़ेंगे वो है हमारा divisibility rule of three, means आखिर तीन से कोई भी संख्या डिविजिबल है या नहीं है, इस चीज़ को हम लोग कैसे पता कर पाएंगे? तो इस चीज़ को पता करने के लिए हमारे पास जो रूल कहता है थ्री का divisibility रूल, वो कहता है कि we have to sum all the digits, means हमको जितने भी डिजिट्स दिए होंगे किसी नंबर का उन सभी को ऐड कर देंगे। जैसे क्या हमारे पास टू फाइव टू है, हमें चेक करना है कि क्या ये संख्या हमारा टू थ्री से डिविजिबल है कि नहीं है। तो इसको चेक करने के लिए हम लोग क्या करेंगे स्टूडेंट्स, सबसे पहले सम करेंगे किसका, सभी डिजिट्स का। तो जितने भी डिजिट्स यहाँ दिए गए हैं उन सभी का हम लोग सम करेंगे तो कितना होगा, two plus five seven, seven और टू नाइन। मीन्स हम लोग को पता चल गया कि इसका सम कितना आएगा, नाइन आएगा। और नाइन जो है वो हमारा टू से थ्री से डिविजिबल है, तो हाँ नाइन हमारा थ्री से डिविजिबल है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि यदि नाइन थ्री से डिविजिबल है, मीन्स ये संख्या का जब हम लोग हर एक अंक का जोड़ किए तो कितना से डिविजिबल था, थ्री से, तो ये हमारा डिजिट भी जो है वो थ्री से डिविजिबल होगा। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे एट थ्री वन, पूछा जाए कि ये संख्या हमारा कितना थ्री से डिविजिबल है या नहीं, तो इस चीज़ का भी आंसर हम लोग पहले इसका एडिशन कर लेंगे, थ्री से डिवीजन करेंगे। यदि ये फाइनली पूरा पूरा कट जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हम कह सकते हैं कि ये संख्या जो हमारा है वो थ्री से डिविजिबल है। चलिए तो सम करते हैं, एट और थ्री इलेवन, इलेवन और वन ट्वेल्व, तो ट्वेल्व होता है और थ्री से हमारा ये डिविजिबल है, तो इस संख्या को आप डिवाइड करके देख लीजिए साइड में, ये संख्या भी हमारा थ्री से डिविजिबल होगा। नेक्स्ट जो हम लोग Divisibility रूल के बारे में पढ़ेंगे, हमने टू के बारे में पढ़ा, थ्री के बारे में पढ़ा, अब जो हम पढ़ने जा रहे हैं वो Divisibility रूल ऑफ फोर पढ़ेंगे। मीन्स आखिर कोई भी संख्या फोर से डिविजिबल है या नहीं है, इस चीज़ के बारे में हमें जानकारी कैसे मिलेगा? क्या हम हर एक बार डिवीजन करके देखेंगे बड़ी बड़ी संख्याओं को? तो नहीं, इसी के लिए हम लोग तो Divisibility रूल को पढ़ते हैं। तो अब जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वो हमारा होगा Divisibility rule of four. Means four के डिविजिबिलिटी को हम लोग किस प्रकार से चेक करेंगे। क्या इसी के जैसा टू और थ्री के जैसा ही Divisibility रूल ऑफ फोर है? तो नहीं, इसका रूल थोड़ा सा चेंज है। इसका रूल ये है कि सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, लास्ट का दो डिजिट को देखेंगे। यदि लास्ट का दो डिजिट हमारे पास जीरो होता है तो हम लोग इजीली कह सकते हैं कि ये संख्या जो होगा, ये नंबर जो होगा वो हमारा फोर से डिविजिबल होगा। और दूसरा ये रूल कहता है कि यदि लास्ट में डबल जीरो ना रहे तो, तो एक और उपाय है। एक उपाय क्या है कि लास्ट का दो डिजिट को हम लोग आखिरी का जो उसका दो डिजिट होगा उसको फोर से डिवाइड करके दिखाएंगे। यदि वो फोर से पूरा पूरा डिवाइडेड होगा तो हम लोग कह सकते हैं कि वो संख्या कितना से डिविजिबल होगा, वो संख्या फोर से डिविजिबल होगा। तो चलिए एक एग्जाम्पल लेते हैं और देखते हैं एग्जाम्पल के through. Two eight seven four eight. अब हमें चेक करना है कि क्या ये संख्या हमारा फोर से डिविजिबल है। तो इतनी बड़ी संख्या को यदि हम लोग फोर से डिवाइड करते हैं तो हमें बहुत टाइम लगेगा, और अगर सिर्फ यही बताना है कि ये संख्या डिविजिबल है या नहीं, तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, लास्ट का दो डिजिट चेक करेंगे, क्या इसका लास्ट का दो डिजिट जीरो है? नहीं, तो ये डिविजिबल नहीं है। हाँ, हो सकता है यदि इसका लास्ट का दो डिजिट फोर से डिवाइड होगा तो। तो चलिए इस 48 को हम लोग चेक करेंगे कि फोर से डिवाइडेड है, फोर वन जा फोर, फोर टू जा एट, मीन्स ये संख्या पूरा पूरा 48 जो है हमारा वो फोर से डिविजिबल होगा। तो हम कह सकते हैं कि ये पूरा जो डिजिट दिया गया है, ये पूरा नंबर दिया गया है, वो भी हमारा कितना से डिविजिबल होगा, फोर से डिविजिबल होगा।